Diabetes काफ़ी ही कॉमन प्रॉब्लम बनती जा रही है डॉग ब्रीड्स में। आजकल कई सारे पेट पेरेंट्स को ये कंप्लेन आ रही है कि उनके डॉग ब्रीड को diabetes है। कई सारे सवाल आ रहे हैं कि क्या साइंस हो सकते हैं हमारे डॉग ब्रीड को diabetes है या नहीं पता करने के लिए। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे साइंस बताऊंगा जिससे आप पता कर सकते हैं कि आपके डॉग ब्रीड को जो है diabetes है या नहीं है, या फिर ये साइंस होंगे कि आपके डॉग ब्रीड को मे बी diabetes हो सकती है। तो ये वीडियो पूरी देखिएगा ज़रूर से, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, लोगों को शेयर कीजिए ताकि उनको इस बारे में पता चले और अगर उनके डॉग ब्रीड को diabetes हो तो जल्दी ही वो ठीक हो जाए, क्योंकि अर्ली स्टेज में पता चलेगा तो वो क्योर हो सकता है। तो ज़रूर से शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। डॉग ब्रीड में अगर जो diabetes है ज़्यादा हो जाए तो उसको heart problem, kidney problem, thyroid और कैंसर तक हो सकता है, इसलिए इन पे ध्यान देना काफ़ी ज़रूरी है। तो इसमें सबसे पहला जो symptoms आते हैं या फिर मैं कहूँ साइन है, आप पता कर सकते हो, वो है पीइंग मोर देन फ्रिक्वेंटली। अगर आपका डॉग ब्रीड बार बार सुसु कर रहा है, यानी जैसे नॉर्मली करता है उससे ज़्यादा बार बार बाहर जाने के लिए वेट करता है, आपके दरवाजे के पास पी करने के लिए, घर में करने लग गया, ज़्यादा ही फ्लोर पे करने लग गया है, तो ये एक साइन हो सकती है कि आपके डॉग ब्रीड को मे बी diabetes हो। तो उसकी किडनी जो है ढंग से फंक्शन नहीं करती diabetes में, इसलिए उसकी जो है बार बार सुसु जाना पड़ता है। इसके जो हम डॉक्टर की भाषा में हम कहें तो इसे कहेंगे पॉलीयूरिया। अब ऐसा नहीं कि आपने एक दो दिन देखा या फिर कभी-कभी जो है डॉग ब्रीड क्या है सीज़न चेंज होने के कारण भी कर सकता है, जैसे कि समर्स में नॉर्मल हो तो जो ठंडी आती है तब थोड़ा पीइंग ज़्यादा कर देता है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि थोड़ा सा ज़्यादा कर दिया तो इसका मतलब यही है। अगर आउट आपको डाउट हो तो आप चेकअप करा सकते हो आराम से, इससे आप इंश्योर रहोगे। लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा हो तो ऐसा नहीं है कि उसको ये साइन ही है। अगर ज़्यादा हद से ज़्यादा हो रहा हो, मीडियम से भी बहुत ज़्यादा हो रहा हो तो आप समझ सकते हो। नेक्स्ट, अगर आपका डॉग ब्रीड एक्सेसिव पानी पी रहा हो, यानी नॉर्मल से ज़्यादा ही पानी पी रहा हो। अब कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि मैं डॉग ब्रीड को जो है कुछ एक्टिविटी कराया या फिर कुछ खेलने ले गया, वॉकिंग पे ले गया तो पी रहा है, तब नॉर्मल है। हाँ, तब नॉर्मल है। लेकिन अगर आपका डॉग ब्रीड बिना ऐसी कोई एक्टिविटी के भी बार बार पानी पी रहा है, नॉर्मल से ज़्यादा पानी पी रहा है, तो ये भी एक साइन हो सकती है कि आपके डॉग ब्रीड को diabetes हो। तो आप कुछ लोग ये भी सोचेंगे कि, कि वो ज़्यादा टॉयलेट कर रहा है इसलिए पानी पी रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको दूसरे वे में भी सोचना चाहिए कि वो अगर टॉयलेट ज़्यादा कर रहा है तो मे बी और ज़्यादा पानी पी रहा है, इसके मतलब उसको डिहाइड्रेशन भी ज़्यादा हो रहा है। नेक्स्ट आता है ज़रूरत से ज़्यादा खाना। काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम लोग, हमें लगता है कि डॉग ब्रीड खाना अचानक से खाना बढ़ गया है या फिर मैं एक्टिविटी करा रहा हूँ तो खा रहा है तो चल देगा, लेकिन काफ़ी बार ऐसा होता है कि डॉग ब्रीड कुछ नहीं कर रहा लेकिन बार बार उसको भूख लग रही है, बार बार खाना खा रहा है, तो वो क्यों होता है कि अगर diabetes हो आपके डॉग ब्रीड को तो उसकी बॉडी में जो है इंसुलिन नाम का हार्मोन होता है, जो है अगर diabetes होती है तो वो काम नहीं कर पाता प्रॉपरली। इसके कारण जो है डॉग ब्रीड को ये साइन जाते हैं बार बार कि उसे भूख लगी है और वो हमेशा भूखा रहता है। तो अगर आपका डॉग ब्रीड ज़्यादा खाने लग गया हद से ज़्यादा तो भी ये एक साइन है उसको diabetes हो सकती है। नेक्स्ट आता है वॉमिटिंग। वॉमिटिंग के ऊपर कल ही मैंने एक अलग से वीडियो डाली कि अगर आपका जो है वाइट फॉर्म दिखता है, येलो फॉर्म दिखता है तो उसके रीजंस क्या होते हैं, कैसे स्टॉप कर सकते हैं, तो वो चाहे तो आप देख सकते हो। लेकिन अगर आपका डॉग ब्रीड जो है वॉमिटिंग रेगुलरली कर रहा हो, कॉन्स्टेंटली कर रहा हो और हद से ज़्यादा कर रहा हो, तो ये भी एक साइन है कि आपके डॉग ब्रीड को जो है diabetes हो सकती है। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है वेट लॉस। अब सबसे कॉमन चीज़ें जो ज़्यादातर देखी जाती है वो है डॉग ब्रीड का जो है अचानक से शरीर कम हो जाना, उसका वज़न कम हो जाना और काफ़ी पतला हो जाना डॉग ब्रीड। जो डॉग ब्रीड है भले ही खाना ज़्यादा खाता है diabetes में, लेकिन जो है खाना खाता है उसके कारण जो खाना वो खाता है उसको वो ढंग से पच नहीं पाता और उसे जो एनर्जी मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती। इसलिए जो डॉग ब्रीड में जो फैट्स होते हैं वहाँ से वो एनर्जी जो है जनरेट करने की कोशिश कर लेते हैं बॉडी, और उसके कारण जो उसका वेट है डिक्रीज़ होने लग जाता है। Next, low in energy. आपने कई बार देखा होगा कि डॉग ब्रीड जो है नॉर्मल तो ठीक रहता है, लेकिन जब भी बीमार होता है, कुछ हुआ होता है तो उसकी एनर्जी सारी डिक्रीज़ हो जाती है, ज़रा भी एनर्जी नहीं रहती। तो अगर आपका डॉग ब्रीड ऐसा हो गया कि काफ़ी दिनों से आप देख रहे हो कि दो तीन दिन हो गए वो बिल्कुल एनर्जी शो नहीं कर रहा है, उसका फेवरेट टॉय तो नहीं खेल रहा है, वॉक भी नहीं कर रहा प्रॉपर से, उस कहीं पे भी जाने की इच्छा नहीं हो रही, एक ही जगह पे बैठा है और कोशिश करने पे भी उठ नहीं पा रहा है, तो ज़रूर से आपको ये साइन लेना है कि उसको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। ज़रूरी नहीं कि diabetes का ये साइन हो, कुछ और भी हो सकता है। इसलिए तुरंत आपको उसको जो है मेडिकल जो है केयर में ले जाना चाहिए, वेट को दिखाना चाहिए। Next, weakness. Weakness में भी अगर आपका डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा वीक लग रहा है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जा रही है, कुछ नहीं कर रहा है, ज़रा से भी एक्टिविटी नहीं कर रहा है, तो ये भी एक साइन हो सकता है कि आपके डॉग ब्रीड को diabetes हो या फिर कुछ और प्रॉब्लम भी हो रही हो, लेकिन ज़्यादातर केसेस में diabetes हो सकती है। नेक्स्ट आता है आई प्रॉब्लम्स। आपने देखा होगा कि diabetes में सुना होगा कि डॉग ब्रीड के जो आई का जो है जो देखने की शक्ति होती है वो कम हो जाती है या फिर वो ढंग से देख नहीं पाते, तो ये सच है। अगर आपके डॉग ब्रीड का भी जो है आई प्रॉब्लम्स आ रहे हो, ढंग से देख नहीं पा रहा हो या फिर आंखों के आजू बाजू क्लाउडीनेस आ रही हो ज़्यादातर, वो उसके करीब से करीब की चीज़ भी नहीं देख पा रहा हो, तो ये काफ़ी बड़ी साइन है कि आपके डॉग ब्रीड को diabetes हो सकती है। जितना जल्दी हो सके आपको उसकी ट्रीटमेंट चालू करनी चाहिए या फिर चेकअप कराना चाहिए कि है कि नहीं पता करने के लिए। ये सब कई बार देखा गया है कि जो डॉग ब्रीड के diabetes होती है तो ये सब साइंस काफ़ी ज़्यादा कॉमन और देखी जाती है, इसलिए मैंने आपको ये साइंस बताई। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, दूसरे को शेयर कीजिए ताकि उनको इन्फॉर्मेशन मिले और उनके डॉग ब्रीड को अगर हो साइंस ऐसी तो वो पता कर सके, चेकअप कर सके और हो तो ट्रीटमेंट भी हो सके। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो subscribe कीजिए ऐसी न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए।